सब लोग बहुत बहुत स्वागत है Option Chain Analysis वीडियो में। Good morning to all. और मार्केट ने लिया बहुत छोटा Gap Up और बड़ा फॉल। बिल्कुल निफ्टी आपको दिखाई दे रहा है इस टाइम 18,000 के अप्रॉक्स प्राइस के आसपास चल रहा है और ओपन हुआ 18,100 प्लस पे। एकदम से मॉर्निंग में ऑलमोस्ट 120 पॉइंट्स का एक फॉल निफ्टी में, साथ के साथ bank nifty में एक बड़ा फॉल दिखाई दिया। 42,650 के आसपास मार्केट और अभी 42,300, 350 पॉइंट्स का फॉल। यस, तो let's see option chain क्या कहना चाहता है, क्या मार्केट आज बियरिश रहने वाली है या फिर कहीं पर एक सपोर्ट मिलने वाला है मार्केट को। सारी चीजें चेक करेंगे। वीडियो को करिए लाइक और शुरू करते हैं आज के Option Chain Analysis वीडियो। सबसे पहले चलते हैं निफ्टी के ऑप्शन चेन में और सबसे पहले चेक करते हैं 18,000 के स्ट्राइक प्राइस को, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट स्ट्राइक प्राइस हो सकता है निफ्टी के लिए। और अगर आप 18,000 का स्ट्राइक प्राइस देखेंगे, यहां पर एक छोटा सा जो है पुट राइटिंग थोड़ा सा ज्यादा है कॉल राइटिंग से, और नंबर्स बहुत बड़े नहीं हैं अभी फिलहाल। 18,000 के स्ट्राइक प्राइस पर अगर हम देखें 33,000 का चेंज इन वाई है। पुट राइटिंग कुछ खास नंबर्स नहीं दिख रहे हैं, बल्कि कॉल राइटिंग काफी अच्छे नंबर्स दिख रहे हैं अगर हम कंपेयर करें पुट राइटिंग से, तो थोड़ा सा स्लाइट बियरिश मामला रह सकता है। लगातार आप देख रहे हैं कि फॉल मिल भी रहा है और 18,100 एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस निकल के आ रहा था, जिसकी वजह से अभी आप 18,120 से फॉल देखना लगातार देख रहे हैं। एक सपोर्ट अगर निकालने की कोशिश करें, फिलहाल 950 पे एक सपोर्ट दिख रहा है, 18,000 पे बहुत स्लाइट सपोर्ट दिख रहा है, तो हो सकता है मार्केट 950 से लेके 18,000 के बीच में कहीं पे भी सपोर्ट ले, मींस 960 या फिर 970 के आसपास या 950 के आसपास ही कहीं से सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है, अनटिल अनलेस कॉल राइटर्स बढ़ते चले जाएं और फिर से 950 भी एक रेजिस्टेंस बन जाए और मार्केट उससे भी नीचे चला जाए। एक बार इसको रिफ्रेश करते हैं तो शायद हमें कुछ नया डेटा दिख जाए। मैं एक बार इसे रिफ्रेश कर लेता हूं और अब देखें, अगर अब फिलहाल अभी हम 18,000 के स्ट्राइक प्राइस को, अगर अभी फिलहाल 18,000 के स्ट्राइक प्राइस को देखें तो जो 22,000 का चेंज इन वाई था कॉल राइटिंग वो 38,000 39,000 हो चुका है और पुट राइटिंग कम हो चुकी है। इसीलिए मैं बोलता हूं आपको लगातार रिफ्रेश करके देखते रहिए, कब डेटा बदल जाए पता नहीं। अभी सिर्फ 2-3 मिनट की ही बात हुई है, 18,000 भी एक रेजिस्टेंस बन रहा है धीरे धीरे। क्या 18,000 भी टूट जाएगा? यस, कोशिश पूरी है, लोग कर रहे हैं 18,000 भी टूटने की। सपोर्ट मिल नहीं रहा मार्केट में, कहीं पर भी सपोर्ट खास कोई दिखाई नहीं दे रहा है नीचे की तरफ।
मार्केट हो रही है लगातार बियरिश क्योंकि कॉल राइटिंग काफी अच्छे से हो रही है। तो अगर आप पुट में हैं, प्रॉफिट कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, कमेंट करके बता दीजिए। और कॉल का वेट कर रहे हैं तो वेट करिए ऑप्शन चेन के एनालिसिस को, ऑप्शन चेन को अपडेट होने का कि कहीं सही जगह पे सपोर्ट मार्केट दिखाए तभी मैं कोई ट्रेड ले पाऊं। फिलहाल मार्केट एक बियरिश मोड में है, फिलहाल मार्केट एक लगातार फॉल की तरफ जा रही है और 18,000 भी धीरे-धीरे एक रेजिस्टेंस बनता हुआ नजर आ रहा है। क्या यहां पर मार्केट दोबारा यहां पर एट्टी, आर एस आई 40 को टच करके दोबारा एक बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है। तो वेट करें और प्राइस एक्शन को जरूर साथ लेकर चलें कि कहां पर सपोर्ट, जैसे यहां पर एक लेवल है जहां पे मार्केट एक सपोर्ट ले सकता है। अगर मैं इसको ड्रॉ करूं फिलहाल के साथ, अगर आप इसको ड्रॉ करेंगे तो ये लेवल होगा आपका ऑलमोस्ट एक, अ, 17,900 के आसपास का एक लेवल है, ये 17,900 का लेवल है। और उससे पहले अगर 17,950 को देखें तो 950 ऑलमोस्ट यहाँ पर एक लेवल है। तो क्या यहाँ पे सपोर्ट ले सकता है या फिर 18,000 पे रेजिस्टेंस बन सकता है? वेट करें। पुट में अगर आपने प्रॉफिट किया तो कमेंट करके प्लीज बता दीजिएगा अगर आपने प्रॉफिट किया है तो। आप चलते हैं bank nifty की तरफ जो लगातार फॉल ले रहा है। bank nifty लगातार फॉल ले रहा है। आरएसआई 40 काफी अच्छा टूट चुका है नीचे और इस टाइम आरएसआई 26 25 के आसपास चल रहा है, जहां पर एक फर्दर छोटा सा फॉल और एक रिवर्सल आने के चांसेस हो सकते हैं। आरएसआई के बिहाफ पे अगर देखें तो 20 25 के आसपास आरएसआई पहुंच चुका है, तो वहां एक ओवरसोल्ड जोन हो चुका है, तो बाइंग शुरू हो सकती है, तो आपको ग्रीन कैंडल्स बनती हुई नजर आ सकती हैं bank nifty में। और bank nifty अभी फिलहाल 42,200 300 के बीच में मूव कर रहा है, तो इसको bank nifty को रिफ्रेश कर लेते हैं, फिर देखते हैं forty two thousand, अ, 42,000 और 42,500 के बीच के सारे स्ट्राइक प्राइस चेक करेंगे। अ, तो ये आ गए हम 42,000 और 42,500। 42,000 को अगर हम चेक करें जो कि अभी 250 पॉइंट्स नीचे है फिलहाल के लिए, वहां पर, अ, आपको 12,000 कोई नंबर खास नहीं नजर आ रहे हैं कॉल राइटिंग में, पुट, अ, पुट राइटिंग में सॉरी, और कॉल राइटिंग काफी अच्छी नजर आ रही है। 42,500 बहुत अच्छा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, 42,500 का स्ट्राइक प्राइस। 42,300 को भी अगर हम देखें तो वो भी एक रेजिस्टेंस ही बनता हुआ नजर आ रहा है। 42,200 को देखें, यहां पर छोटा सा एक सपोर्ट नजर आ रहा है। पुट राइटिंग में 23,000 का चेंज इन वाई है विद 66,000 का ओपन इंटरेस्ट है, जो कि कॉल राइटिंग से काफी कम है, बट ये चेंज होने में ज्यादा टाइम नहीं लग सकता अगर 43,200 को भी ब्रेक होना होगा तो। फिलहाल 43,300 एक मिड जोन मान सकते हैं, लेकिन वो भी एक रेजिस्टेंस की तरह ही काम कर रहा है। फिलहाल 42,400 एक छोटा सा सपोर्ट है, 42,100 एक भी एक छोटा सपोर्ट, 42,000 एक छोटा सपोर्ट, क्योंकि नंबर्स बहुत कम है फिलहाल अभी। तो इसको हम एक बार और रिफ्रेश कर लेते हैं, शायद हमें कोई बड़े नंबर्स देखने को मिल जाए, क्योंकि अभी सेलर्स का ज्यादा एक्टिव नहीं हुए हैं इसमें।
42,000 को अगर हम देखें तो 42,000 को दोबारा देख लेते हैं एक बार। 42,000 में कोई भी चेंजेस नहीं नजर आ रहे फिलहाल। 42,300 रेजिस्टेंस, 42,400 रेजिस्टेंस, 42,500 रेजिस्टेंस, ऊपर के जितने नंबर्स हैं वो सब लगभग 42,300 से लेके 42,500, 600, 700 सब एक रेजिस्टेंस की तरह नजर आ रहे हैं और लगातार आप मार्केट में फॉल भी उसी बिहाफ पे देख पा रहे हैं। आ, और फॉल मिल रहा है, 25 के आसपास आरएसआई पहुंच रहा है। <coughs> तो thank you very much guys, फिर मिलते हैं पोस्ट मार्केट एनालिसिस वीडियो में। अगर आपने अभी प्रॉफिट किया है प्लीज कमेंट करके बताइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। मिलता हूं आपको पोस्ट मार्केट एनालिसिस वीडियो में। Thank you.